कि कुश्यन नम्मर 54 निकाल लिया आप लोग कुश्यन नम्मर 54 54 है ना 53 तक हो गया था 54 निकालिए चलिए कि कुश्यन पढ़िए आप लोग एक पुरुस्त तथा एक लड़के को पांच दुनों तक साथ काम करने के लिए 800 रुपे मिलते हैं पुरुस्त की कार छमता लड़के की कार छमता की दुगनी है तो लड़का 30 दिन कितने रुपे कमाता है कुश्यन समझीए आप लोग फिर से कुश्यन नम्मर 54 वोला है एक पुरुस्त तथा एक लड़के को पांच दिनों तक एक साथ काम करने के लिए 800 रुपे मिलते हैं रहे हैं अब कह रहा है कि एक लड़का और पुरुस्त की जो कार छमता का अनपात दिया गया वो क्या दिया गया है दो गुना दिया गया है ब्यक्ति की जो कार छमता है लड़के की कार छमता से दुगनी है पूछा जा रहा है तो लड़का प्यति दिन कितने रुपे कमाता है लड़का 30 दिन कितने रुपे कमाएगा यह आपको फाइंड करना है देखिए अगर मैं कुश्चन नमर 54 की बात करूं एक लड़का और एक पुरोस पुरोस प्लस लड़का यह पांच दुनों में कमा रहें कितना रुपया पांच दुनों में 800 रुपे कमा रहें पांच द 60 रुपे इतनी जीच किलियर हो गई क्योंकि हमने यहाँ पर दे दिया पांच से भाग पांच दुनों का जो मूल दिया गया वो 800 रुपे दिया गया एक दन का कितना हो जाएगा 160 रुपे हो जाएगा अब आंगे कुश्चन बोलना है कि एक पुरोस और लड़के की जो कार चमता है वो कितनी है दो अनपात एक में है जो कार चमता की बात कर रहा है यह पुरुस की कार चमता और यह किसकी लड़के की कार चमता दी गई है टूश्टू बन पुरुस की कार चमता दो है लड़के की कार चमता एक है मतलब लड़के पुरुस की जो कार चमता है लड़ सोटू बराधर ही होगी तूइस्टू बन दूसरे दिनीट रूपय कमाया Tetra दिन में नोने कितना कमाया होगा 160 रुपे कमाया होगा तो अब तो आप सीधा-सीधा निकाल सकते हैं अगर कोई व्यक्ति जिनका अनुपात कार्चमता का अनुपात टूश्टू बन है और कमा रहें 160 रुपे तो एक का क्या आ जाएगा लड़के का बताइए 160 इंटू 1 से आ गया दौनों की कार्चमता दौनों की कार्चमता से भाग दिया गया है और जो बच्चे की जो लड़के की कार्चमता उससे मल्टिप्लाई किया गया है कुल मूल में कुल मूल आपका 160 रुपे था लड़के की कार्चमता से मल्टिप्लाई किया गया है और जो आवाज तेज है अब अब सिलो नहीं बोल लाएं तेज नहीं बोल लाएं आप अकड क्यों रहे हैं यह बताईए आप तेज बोल लाएं कि हम तेज बोल लाएं हम बिल्कुल सही बोल लाएं मैं वहां से आवाज तेज होगी हम तेज नहीं बोल लाएं यह आपके कानों की प् ठीक और बताईए और सुलो करवा दूं किलियर है अब बताईए अब सुलो सुनाई देर आपको यह हैं से प्रॉब्लम थी चलिए फिर से समझी आप एक पुरोस और एक लड़का जो पांच दिन में कितना रुपया कमा रहे हैं आर्ट रुपय कमा रहे हैं तो एक दिन में कि बरावर 160 यहां तक बिल्कुल किलियर यहां तक तो कोई डाउट होना नहीं चाहिए अब आंगे बोला है कि जो पुरुस की कारशमता है लड़के की कारशमता की दुगनी है तो बताईए अगर पुरुस की कारशमता दो है और लड़के कारशमता एक है अब पूचा जा रह ऐसे यह ठाल सकते हैं तीन की vally एक सो साथ अगर आपको यह सब नहीं करना तो आप लायों से भी निकाल सकते थे पिंगी एकषो साथ एक की वैलिव कितनी आप है को थे इस अंठो गया नेक्स कुष्जन इसे अप लोग समझा अग्या सब को फिर से समझाbei आ गया कोश्यन नमर 55 ए और बी की दैनिक मजदूरी क्रमसा रुपे साड़े तीन रुपे और धाई रुपे है ए और बी की दैनिक मजदूरी दी गई है हाँ पर आपको एक ही जो दैनिक मजदूरी है साड़े तीन रुपे है और जो B की देनिक मजदूरी है वो कितनी है? धाई रुपे है आएंगे कुश्चन आपसे बोला है जब एक काम समाप्त कर लेता है तो उसे 63 रुपे मजदूरी के रूप में मिलते है और जब B काम समाप्त कर लेता है तो उसे मजदूरी के रूप में 75 रुपे मिलते है यदि दो दौनों मिलकर एक साथ मिलकर काम करें तो यह काम की लागत क्या आएगी समझ रहे हैं बात को कुश्चन आप से क्या बोला है जो A और B दो लोग हैं काम करने के लिए अगर A एक दिन काम करता है तो साड़े तीन रुपे लेता है और B एक दिन काम करता है तो कितना लेता है धाई रुपे लेता है जब A अपना कार समाप्त करता है तो उसे मजदूरी के रूप में 63 रुपे मिलते हैं कितना मिलता है 63 रुपे एक दिन का लेता है साड़े तीन रुपे बोलना है कि B एक दिन का लेता है धाई रुपया कितना लेता है धाई रुपय लेता है और जब वो कार समाप्त करता है तो उसे 75 रुपय मिलते हैं तो यहां से क्या पता चल जाएगा यहां से यह पता चल जाएगा कि B कितने दिन तक काम करता है B कितने दिन तक काम करता है जब यह दोनों मिलकर साथ काम करेंगे तो जितने दोनों में यह काम खतम करेंगे तो यह पूछा जा रहा है तो इनको दोनों को कितना एकटा मिलेगा ये बात आपसे पूछी जा रही है, चलिए आईए देखते हैं, कुश्यन नमबर 55, 55 नमबर का कुश्यन है, यदी A को, हिंदी जादा नहीं लिखूंगा, ठीक है, यदी A को, एक A की एक दिन की मजदूरी कितनी है, A की एक दिन की मजदूरी, बोलिए, साड़े तीन रुपे अगर टोटल इसे मिला है, टोटल कितना मिला है, कुल मजदूरी, एक ही मैं बात कर रहा हूँ भी, और कुल मजदूरी उसकी कितनी है, 63, तो बताए, कुल दिनों की संख्या कितनी हो जाएगी, कुल दिनों की संख्या अगर हम लोग निकालेंगे, कुल दिनों की संख्या व लाग दे देंगे तो हमें क्या पता चल जाएगा कि उसने कुल कितने दिनों तक कार किया किलियर है तो बताइए 63 अपॉन 3.5 कितना आ गया किलियर है अठारा अब मैं यहां से बीकी निकालूं बीकी एक दिन की मजदूरी कितनी दी गई है कि दाई रुपे अब बताइए अगर बीकी कुल मजदूरी कितनी दी गई है कि 75 रुपे दिया गया है तो बताइए कुल दिन की कितनी संख्या आ जाएगी कि दुनों की संख्या रावर कितनी 35 भाग दाई 30 30 दिन आ गया अगर एक किसी कार को 18 दिन तक कर रहा है और बी उसी कार को कितने दिन तक कर रहा है 30 दिनों तक कर रहा है ए 18 दिन तक कर रहा है और बी 30 दिनों तक कर रहा है यहां तक चीज़ समझ में आ गई अभी तो केवल आपको यह पता निकल के आया है क्लियर है यहां तक अगर हम इन लोगों का अब क्या निकालें तोटल कार की अब बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है कुश्चन आंगे आप से बोला है यदि बे दोनों एक साथ मिलकर वही काम करें तो काम की लागत क्या आएगी तो काम की लागत क्या आएगी यह आप से पू कि नाप का पहले वाला बन गया एकार कर रहां आठारे दिनों तक और सब्सक्राइब कर रहा है तीस दूनों तक कि यहां तक किनित्श को समस्या है ओ तो पहले बता देया तक किल्किलियर यहां से आपने क्या क्या एक एक दिन की मजदूरी दी गई थी आपको 3,5 रुप 안ब शूरी दी गई थी हपको 3,60 रुपए ले कहा थे आपको यह पता चल गया कि एन्हें कि इन्हें 18 अकि कुल कार किया जब मैं आंगे गया तो बीकि एक दिन कि मुझे मजदूरी दी गई थी धाई रुपे वहां से मुझे कुल मजदूरी पता थी कि बी की कुल मजदूरी यह 75 रुपे है तो यहां से मुझे यह पता चल गया कि बी ने कुल कितने दिनों तक कार किया 30 दिनों तक कार किया कितने दिनों तक कार किया 30 दिनों तक कार किया अब आंगे देखिए आप लोग अगर A कोई कार 18 दिन तक कर रहा है B उस कार को 30 दिनों तक कर रहा है तो कुल कार कितना हो जाएगा कुल कार हो जाएगा 90 है एक किसनति कितना जाएगी बिकितनल कितने आ जाएगी तीन कर एक ऐसाफिए जिवागई आ गई आ पाँच ए फिसनती आ गई एट तीन हैं तक किसी कोई दिक्कत तो बताए किलिए कोफिक करी यहां तक आप लोग जल्Дी करिए करो मुट्ढ मेो हो ग्या कि कि लिए रहतना है एक कि एफिसेंसी जो आपकी आ गई यहां पर पांच आ गई है और बेग इफिसेंसी यहां पर कितनी आ गई है तीन आ गई है देखिए अब कुश्चन के रहा है तो दोनों एक साथ मिलकर वही काम करें दोनों वही काम कर रहा है एक साथ मिलकर तो काम की लागत क्या आएगी काम की लागत आपसे पूछी गई है कि दोनों उसी काम को करेंगे तो अब काम की लागत क्या आएगी अगर दोनों का काम अगर हम लोग देखें तो यह बताइए पूरा कार कितने दुनां में खतम हो जाएगा तो भूलिए कि निकालना नहीं इतना क्यों निकालेगे इतना रिकाल लीजिए 90 बटे आठ डॉन नों कितने दिन तक 90 बटे आठ कैल्कुलिसं बढ़ जाएगी आपकी यहां से 90 बटे आठ बात समझ मैं आगी यह कहां से आ गया क्योंकि efficiency आपको पता चल गई दौनों की यहां से क्या आया दौनों की efficiency आई है अब आप मुझे बताइए जब दौनों की efficiency आगई है A की efficiency आगई है 5 और B की efficiency आगई है 3 अब बताइए मुझे कि अब दौनों मिलकर उस कार को कितनी लाकत में करेंगे तो अगर मुझे ये पता चल जाए कि दौनों मिलकर उस कार को कितने दिनों में कर लेंगे दौनों मिलकर उस कार को कितने दिनों में कर लेंगे तो बताएए दौनों मिलकर उस कार को कितने दिनों में कर लेंगे A प्लस B कितने दिन में कर लेंगे 90 वट्टे 8 किलिया रहे हैं तक अब कह रहे हैं कि क्या होगा उनकी लागत जब A की एक दिन की लागत साड़े तीन है और B की कितनी है धाई है दौनों की मिलाकत एक दिन की लागत कितनी है 6 है लेकिन ये काम कितने दिनों तक कर रहे हैं 90 वटे 8 दिनों तक तो 6 का क्या हो जाएगा multiply हो जाएगा तो बताइए कितना आया कि लिए रहे हैं चलिए नहीं आया समझ में एक बार कॉपी कर लिए फिर से समझा दूँगा क्या बोले इसे फिर से समझी है हो गया देखिए कुश्चन फिर से समझी है यह बहुत ही अच्छा कुश्चन है यहाँ पर आपको एक ही एक दिन की मजदूरी दी गई थी और आपको यह भी दिया गया था कि एक कुल कितना रुपया कमाता है तो आप यहाँ से सीधे सीधे निकाल सकते थे अपने जीमन से लगा के कुश्चन को देखिए आप सीधा सीधा यहाँ से निकाल सकते कि आप कितने दिन तक कार करेंगे आप लोग किसी जब अपना मेकान भगारा बनवाते हैं तो आप लोग कैसे करते हैं कि एक दिन की मजदूरी कितनी है मजदूर तो पता है 2400-300 रुपई चल लगी ए देनिक जीवन में जाньए अपना जितना भी चला हूँ अपने देनिक जीवन में जाईए कि 300, 300, 400 जितना भी चला हूँ आप लोग कहते हैं कि मैंने 2000 रुपे उसे दे दी तो आप लोग कैसा निकालते हैं 2000 भाग 300 या 400 या 500 यही तो करते हैं एक दिन की मजदूरी का भाग देते हैं और जितना आप खर्च किये होते हैं तो आपको पता चल जाता कि मजदूर ने कितने दिन तक काम किया यही तो आप लोग करते हैं ऐसे ही आपने यहापे क्या किया A की एक दिन की मज़़ूरी आपको पता थी और आपको ये भी पता था कि A को कुल कितना रुपय मिला है तो आपने वहां से निकाल लिया कि A ने कुल कितने दिनों तक काम किया होगा किलियर है यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं यही आपने किया B के साथ B का एक दिन का आपको amount पता था और B की टोटर आपको मज़दूरी पता थी वहांसे आपने ये निकाल लिया कि B ने कितने दिनों तक कार की यहां तक clear है A का का आगया कि कितने दिनों तक कार की यहां से मैंने निकाल लिया total work total work इन दोनों का LCM आया 90 यहां से आपको पता चल गई उनकी efficiency तो आपने यह पता किया कि दौनों मिलकर उस कार को कितने दौनों में समाप्त कर सकते हैं दौनों मिलकर उस कार को समाप्त कर सकते हैं 90 बटे आठ दौनों में कितने दौनों में 90 बटे आठ दौनों में अब आप से का जा रहा है कि दौनों की लागत क्या होगी दौनों मिलकर अगर 90 बट्टे आठ दिनों तक कारे करते हैं तो वह कितना रुपया लेंगे यहीं तो का जा रहा है यदि वो एक दिन का 6 रुपया लेते हैं एक दिन का 6 रुपया कहां से आया एक अमारा एक दिन में मैं 231 रुपय और 20 Ohh एक दोनों मिलकर 6 रुपय कमा रही हैं तो नबाब बट्टि 8 दोनों में कितना है आएंगे सड़ सट पॉंट पांच रुपे किलियर है चलिए कुश्यन नम्मर आईए 56 पर कि कुश्यन नम्मर 56 पर आईए कि समंझ में नहीं आया चलिए कुश्यन नम्मर 56 पर आईए बहुत ही सिंपल कुश्यन नहीं यह वाला एक कार को 12 दिन में पूरा कर सकता है जबकि बी उसे 15 दिन में पूरा कर सकता है बे उसे एक साथ मिलकर 400 रुपे में करने को तयार हो जाते हैं इस धनरासी में एका हिस्सा कितना होगा बताईए आप लोग गाईसो सब का आगया किसको नहीं आया बोलिए नहीं आया आपको एडिविसन न्यू है कब लिए ओ एडिविसन कल लिए ओ को समझने कोसिस करिए मैं समझा दे रहा हूँ अगर नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं ठीक है मैं समझाने कोसिस कर रहा हूँ आपको कुश्चन नमबर 56 है एक किसी कार को 12 दूनों में कर रहा है कितने दूनों में 12 दूनों में बी उसी कार को कर रहा है 15 दूनों में अगर य यदि ए 12 दुनों में किसी कार को कर रहा है वी 15 दुनों में किसी कार को कर रहा है तो कुल कार कितना हो जाएगा साथ हो जाएगा दौनों का यल्सियम 12 और 15 क्या होगा साथ होगा किलियर है कुल कार निकालने के लिए मैंने क्या किया दौनों का यल्सियम ले लिया तो कुल कार आया है साथ यहां तक के लिए अब जब efficiency निकाली जाती है छमता जब छमता निकाली जाएगी तो आप कुल कार में कुल कार में कुल दुनों की संख्या का भाग दे देंगे तो यहां से आपको मिल जाएगी छमता efficiency मिल जाएगी तो कुल कार कितना है 60 है, तो यहाँ से A की efficiency कितनी आ जाएगी, 5 आ जाएगी, B की efficiency यहाँ से कितनी आ जाएगी, 4 आ जाएगी, यहाँ तक कोई problem आपको, कोई दिक्कत, अब आएंगे question आपसे बोला है, तो A की छमता आ गई है 5, और B की छमता आ गई है 4, clear है, यहाँ तक कोई भी doubt हो तो बता सीजिए मुझे, अब आएंगे question बोला है आपको, यदी दौनों मिलकर कितना कमा रहें, 4.500 रुपे कमा रहें, कितना, 4.500 रुपे कमा रहें, तो पूछा जा रहा है आपसे एका हिस्सा क्या होगा जब दोनों मिलका साड़े 400 कमा रहे मतलब एका पांच और बीका चार कुल मिलाकर कितना नो ये नो मिलकर कमा रहे हैं साड़े 400 कितना तो एक कितना कमाएगा पचास कमाएगा एक कितना कमाएगा पचास कमाएगा लेकिन आप से किसका पूछा जा रहा है एका एका कितना है पांच तो पांच कितना कमाएगा दाइसो यही आपका अमसर होगा कि बास में आई की नहीं आई फिर से समझी आप एक किसी कार को 12 दूनों में कर रहा था बी कितने दूनों में कर रहा था पंद्रह दिनों में टोटल कार कितना आया साथ एक एफिसेंसी कितनी आई बी की एफिसेंसी कितनी आई जब एफिसेंसी आ गई जब एफिसेंसी आपकी एगी पांच आ गई बी की चार आ गई तो आप से आगे कह रहा है दौनों मिलकर कार कितने दौनों में रुपय कितने द बीए ने कितनी छंता से किया चार की छंता से दौनों ने इस छंता से कार किया लेकिन साड़े 400 रुपे में उसने कार खतम कर दिया तो लressि 2023 फांच और चार 5 आविती इसे मला चांसर होगा. कुश्चन नंबर 56 चलिये. के तो कि यहा को यहा कोईंस है व की अियो हैònwood झाल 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 चलिए कुश्यन नमबर 57 क्या पचास सही है सही है चलिए 57 नमबर कुश्यन बोला है आई और भी एक काम को 250 रुपे में करने की जिम्मेदारी लेते हैं धाइसो रुपे में ए उस काम को अकेले पांच दिन में कर सकता है एक कितने दुनों में पांच दुनों में और बी उसी कार को कितने दुनों में कर सकता है पंद्रह दुनों में कर सकता है बेसी की मदद से उस कार को कितने दुनों पूरा कर सकते हैं तीन दुनों में पूरा कर सकते हैं तो कह रहा है कि यदि सभी को कार में अनपात में सर्मिक मिलता है मतलब कार मतलब किस हिसाब से आप कार कर रहे हैं तो आपको धन मिल ला है तो सी की कितनी रासी मिलेगी सी की रासी पूछी गई जबकि A और B किसी कार को करने में कितना रूपे ले रहे थे 25 अब बटवा रहा होगा A और B किसी कार को करतें वो कितना लेते 200 लेते उसी कार को 15 में कर रहा है लेकिन A, B, C, तीनों मिलकर उस कार को कितने दुनों में कर रहे हैं तीन दुनों में पूरा कर रहे हैं तो इन बताईए इन तीनों का LCM क्या हो जाएगा 15 हो जाएगा किसी कोई डाउट यहां से हटा देते 15 हो गया अगर एक ही एफिसेंसी देखी जाए आप जो नए आए हैं एक ही अगर एफिसेंसी देखी आए तो क्या हो जाएगी कुल कार कितना है 15 है समय कितना ले रहा है तो efficiency क्या होगी 3 होगी कि नहीं होगी clear है अगर b की efficiency निकाली जाए कितनी होगी कि एक होगी कि लिए रहे अगर c की efficient ABC तीनों की efficiency निकाली जाए तो कितनी होगीост时间 है, पांच होगी, किलिया रहर यह तक, आप मुझे बताइए अगर A की Efficiency 3 है, B की Efficiency 1 है, तो C की Efficiency कितनी हो जाएगी, C की B efficiency 1 हो जाएगी यहां से, C की Efficiency कहाईएगी, A, धन, B, धन, C की Efficiency में A और B की Efficiency आप घटा देंगे, तो यहां से C की efficiency कितनी आ जाएगी? एक आ जाएगी? किलियर है? यहां तक कोई doubt? अब यही जो 5 efficiency आई है क्या efficiency आई है? 5 A, B, C की जो छमता 5 आई है यही 5 कितना रुपया लेते हैं? 2.500 रुपया ले रहे हैं कितना ले रहे हैं? 2.500 यही 5 में बलके कितना ले रहे हैं? 2.500 ले रहे हैं तो एक की value पूछी गई आप से कि एक मतलब C कितना रुपया मिलेगा या C को कितना धन मिलेगा? यही तो बात है तो A कहां से आया आपने? यह efficiency कहां से निकाली? यहां से निकाली घटा कर तो A की value कितनी हो जाएगी? 50 रुपय यही आप का अंसर होगा बात समझ में आई? नहीं आई? फिर से देखी कैसे? A का आपको दिया गया था 5 दिन B को आपका दिया गया था 15 दिन A, B, C, 3 तीनों के कितना दिया गया था? 3 दिन A किसी कार को 5 दिनों में खतम कर रहा है B किसी कार को 5 दिनों में खतम कर रहा है और A, B, C अगर 3 आया थे हैं उसी कार को 3 दिनों में ही खतम कर देते हैं सीधी सी बात है जब 3 लोग लगेंगे तो छमता जादा होगी? होगी कि नहीं होगी? अगर हमने total mark निकाल लियाल थिमने कितना आया ऑपया कर रहा है तो एक्षार कर रहा है तीन की शंधा से आचे की3का काम को खतम कर देंगे तभी तो पूरा धन मिलेगा आज अब आपका पूरा काम होगे आपको पूरा पैसा मिल घाओ बोलिए कहां दिया गया है कौन से वाले कुश्चिन में कि जाइसो रुपे कि हां तो किस से आंगे आईए आप यहां बैठी आगे हमें सुनाई नहीं दे रहा है वहां से आईए बैग भी उठाला आईए आप अपना आप लोगों यह समझ में आगया तब तक आप लोग समझ लीजिए के लिए रहे हैं यहां तक आपका चलिए आईए सीड दीजिए वाई इनको बैठने के लिए बैठिए अब बताईए आप बताईए 200 दिनों में करते हैं हाँ हाँ तो यही तूंर आपको बता रहा था जब आप दोने जिम्मेदारे लेकी आप दोने इस काम को इतने दिनों में कर देंगे HELए पहले आप अकेले हैं आपने जिम्मीदारे इम्मिदारी ले कि हम यह देखो अब फिर से समझे सुरू से कुश्चन समझे सांत रही है आप लोग आपका मकान बनने जा रहा है ठीक है आप टेंडर किसको देंगे एक को देंगे मालिक को ठेकेदार को देंगे उसने का आपका मकान इतने दिनों में तैयार हो जाएगा बनके और इतना रुपया लगेगा या इतने रुपया में तैयार कर देंगे अबो चाहे कितना भी मिस्त्री लगाए आपका मकान उतना ही बनेगा उतना ही रुपया लगेगा यहीं तो होगा पहले उसने A और B लगाए कौन लगाया A और B लगाया उसने का वह यह आप को डाई 100 रुपय मिल जाएगा क्या मिल जाएगा तो उसी 500 में तो बटेगा रुपया, रुपया थोड़ी नहीं आंगे बढ़ जाएगा, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है, रुपया थोड़ी नहीं बढ़ जाएगा, जब वो काम उतने ही दिनों में कर रहा है, उतने ही रुपयों में कर रहा है, चाहिए वो चार को ल लगाले हमें फर्क पढ़ने वाला है नहीं उससे क्योंकि रुपया जो 220 सी देगा जो मालिक है वो रुपया कितने देगा आपको दाइसो दिया के तो वो दाइसो ही देगा आपको ठीक है किलियर है सबको कोई डाउट चलिए कुश्य क्या हुआ कुश्यन नमबर 58 पर आईए 58 नमबर पर आईए 58 नमबर का कुश्यन बहुत ही अच्छा कुश्यन है आपका चलिए देखिए 58 नमबर एक ठेकेदार ने एक मजदूर को इस सर्थ पर काम पर लगाया कि प्रती दिन काम करने के लिए उसे रुपे 75 मिलेंगे सांत रहिए कुश्चन को समझ एक ठेकेदार ने मजदूर को इस सद पर काम पर लगाया कि प्यती दिन काम करने के लिए उसे 75 रुपे मिलेंगे और प्यती दिन अनपस्तित होने के लिए 15 रुपे का जुर्माना देना होगा बीस दिनों के बाद ठेकेदार ने मजदूर को 1140 रुपे दिये तो वह काम कितने दिन अनपस्तित रहा बताईए चार दिन आ गया सभी का किस किस का नहीं आया आप लोग का नहीं आया और आप सभी का आ गया देखिए नहीं आया आपका कोश्यन देखिए अप लोगं आ गया देखिए कुश्यन समझीए है बहुत ही अच्चा कोश्चन मैथन नूमर बन देखिए इसका आप लोग के मैंथन नूमर वन यह रहेगा आपका बैसिक मैथन प्र Mr. कुल कितने दुनों तक कार कर रहा है कुल कर रहा है बीस दुनों तक कार कितने दुनों तक कार कर रहा है आप मुझे एक बात बताइए कि जब बीस दुनों तक कार कर रहा है मैं माल लेता हूं कि वो एक्स दुनों तक उपस्तित रहा कितने दुनों तक उपस्तित रहा है एक् से प्तिन कितना युम होगा फंद्र रूपया hydro perché मिल एपिति दिनना होगा बहुत तर पे मिला वगा यह दि ए एकसदिन पस्तितरा वोगा तो इसे पछेदन रूपया मिला और पुलस अगर यह में संब पस्तित रहा है तो कितना रहा होगा 20 मानस एक्स अगर यह एक्स दिन आया है तो 20 मानस एक्स दिन नहीं आया होगा यहां तक कोई दिक्कत किलियर है 20 मानस एक्स अब इसे यहां पर देने पड़ मिला है दे 75 रुपे इतने दिनों यह नहीं आया तो इसे 15 रुपे जुरुमाने की रूप में देन तोए दिक्कत यहां तक इचकोड टू कितना मिला है है कि 1147 तभी तो गया शाल इस नहीं आया है कब यह ह्ग दिन दिन नहीं तो मैंने माल लिए यह एकशेवल दिन उपस्तित रहा है तो एकशे दिन इसे मिला होगा 75 र३ंप टैली के के रूप में क्या अपने किस के रूप में जुर्माने के रूप में दिया होगा कितना माइनस का पंदर रुपया कुल मिलाकर इसे मिलाए 1140 रुपय किलियर है सौल कर इसे 75 X मानस का 300 पिलस का 15 X इसकुल टू कितना हो गया 1140 तो बताइए कितना हो गया 90 X वरावर कितना हो गया 1440 X वरावर कितना हो गया एक इसला तक कार किया है तो इसने जिनों तक का कै अब वहन वह किया है तो इसने किनल कार नहीं किया होगा 20-16 के फ्लोडे इसमे एक था धिर कशिन को कुस्चिन क्या पोल लाए किस इसमे बोला है कि एक मजदूर है या कोई भी एक ठेकेदार ने एक मजदूर को इस सर्थ पर काम पर रखा है कि यदि हुए कि यदि हुए प्यती दिन काम के लिए आता है तो उसे 75 रुपय मिलेंगे यदि अनफस्तित रहेगा तो पंदर उसे जरौने कि रूप में देने होंगे 20 दिनों के बाठ ठेकेदार ने मजदूर को 1140 रुपए दिये तो वै कितने दिन कार में अनफस्तित रहा यदि अगर 20 दिन में कार कर रहा है कितने दिन में 20 दिन में कार कर रहा है तो मैं मान लेता हूं उसने एकस दिन कार किया कितने दिन कार किया एकस दिन कार किया तो एकस इंटू 75 पिलस 20 मानस एकस अगर एकस दिन काम किया है तो 20 मानस एकस दिन अनपस्त रहा होगा वो किलियर है 20 मानस एकस इंटू मानस का पंदर इसके हल किया तो X Rural कितना आगया 16 जो आपने X माना था वो एक्स क्या माना था कि उसने एक्स दिन तक कार किया है तो कितने दिन गायवराब 20-16 बरावर चार दिन मैंथर नम्मर एक था यह आपका कि लिया रहे मैंसर नम्मर दो देखिये आप लोग मेढवर नम्मर डो गट्यों कौन सा जीट्यों आप मज़े बताइए अगर वो तीन दिन अनपस्तित राह होगा कितने दिन तक ग्रती दिन मैं एे न उठा लेता हूँ वह कह रहाए गिमिन अन पस्तित राह तो वो किपने कितने देन तक आया होगा 17डे 75 कितना होगा बोलिए 17 दिन आया होगा तो उसमें 75 रुपे मिला होगा कि नहीं मिला होगा तो 75 कितना होга कितना 1200 75 अब तीन दिन गायब रहोगा तो कितना मायनस का 45 यह तो गलत हो गया 1140 के बरावर नहीं आ रहा है दूसरा मैं उठाता हूं 5 दिन कितना 5 दिन इसका मतलब वो 15 दिन आया होगा कितने दिन आया होगा 15 दिन आया होगा 15 गोने 75 कितना हो गया 11.25 ये तो पहले ही कम हो गया अभी माइनस ओर होना है इसमें बेकार C उठाता हूं मैं 4 दिन तो कितना 16 दिन आया होगा 16 कुण 75 कितना कितना 1200 आ गया अब बताईए 4 दिन क्या रहा है वो कि एपसंट रहा है तो कितना रुपया माइनस का 60 कितना गया 1140 यहीं आपका अंसर होगा मैथड नंबर दो था आपका मैथड नंबर दो क्या था फिर से समझिए और मैंने ABCD उठा लिया अब मैं डायट आ रहा हूं चार वाले पर एबी तो मैंने आपका आपका चार आंसर होगा चलिए मैथड नंबर तीन पर आईए नमर 3 देखिये स्केम मैं prata नमर 3 देखिये एक गधिस के हैली एक सन्सान लग जाएगा आपका सिन पढ़ेंगे स्टे लोग क्जिईए लगा दो eligibility से देखिए एलिगेसन मेथड़ देखिए एलिगेसन मेथड़ में ये माना जाता है कि यदि उपस्तित रहा है तो पूरे दिन ही उपस्तित रहा है अगर अनपस्तित रहा है तो पूरे दिन ही उपस्तित रहा है किलियर है इतना ये आपको मानना है कि जब खरगोस वाले पड़े हो ना ख अपस्थित रहा है तो मैं मान लेता हूँ कि 20-20 निकाही होगा अनु पस्थित रहा होगा या तक ऩ Oliver कोई दिकत अगर ब्योभ बीस के बीशिट दिन उपस्थित रहा होगा यहां मैं पर पर लिख देता हूं यदि हुआ 20 के 200 दिन क्या रहा होगा प्रजेंट रहा होगा तो उसे कितना रुप्या मिला होगा 20 गोने 75 बरावर 1500 रुप किलियर है अगर 20 दिन उपस्तित रहा है एक दिन का कितना मिलना है 75 रुपे तो 20 दिन का कितना मिलेगा 5100 रुपे मिलेगा केलियर है यहां तक यहां तक किसी कोई प्रॉबलम अब कह रहा है कि अगर अनफरस्ष्थत रहता है तो उसे पंदर रुपे जर्माना की रूप में देना पड़ता है कितना पंदर रुपे इसने जुरुमाना की रूप में पे किया होगा किलिया रहे यह मैनस का सिंबल देखी आप लोग बहुत इंपॉर्टेंट है लेकन अब कह रहा है उपस्तित भी रहा है अनुपस्तित भी रहा है लेकिन उसे रुपया जो मिला है वो कितना मिला है 1140 मिला है कितना मिला है 11000 मिला है हल कर लीजिए 1140 मेंसे यह जाएगा तो कितना बसेगा कि कितना हो जाएगा 1200 145 15 में से 140 कितना का बाझा काना कैल्कुलेसर में है कि ए mixing 26 कितना आएगा ये कितना जाएगा 4 to 1 ये दिनों का जो ratio आ गया 4 to 1 आ गया है कितना आ गया है 4 to 1 आ गया है इसी 4 to 1 की value कितनी दी गई है 20 दिन 5 की value यहाँ पर दी दी गई है 20 दिन तो 1 की value कितनी आ गई 4 दिन यही 1 की value है ना अनपस्तित की की एक की वैल्यू कितनी आ गई आपकी फोड़ी यह मैंसर नमर तीन था आपका ऐलीगेसन मैं थाड़ देखिए क्या हुआ हाँ फिक्स है दिनों कहीं आएगा मजदूरी का जब निकालते हैं हम लोग तो दिन का रेशियू आता है ठीक है जब आप चाल का निकालते हैं तो आपका समय का रेशियू आता है ठीक है जब आप प्रॉफिट का निकालते हैं तो सीपी का आता है किलियर है और कुछ बताऊं नहीं नहीं और भी कई चीज जैसे जैसे टॉपिक पढ़ते रहेंगे वैसे वैसे आता रहेगा हस क्यों रहे आप रुफसाई बता रहा हूं जब आप ब्याज का निकालेंगे तो आपका किसका आएगा मूलधन का रेसियो आएगा एली के सब्सक्राइगे जब आप छूट क सब्सक्राइगा दिनों का आएगा किलियर है कि समझ में आ गया यह वाला मैथड यहां पर क्या किया है हमने यहां पर सिर्फ और सिप मैंने यह मान लिया है कि या तो वह पूरे दिन उपस्तित रहा है या पूरे दिन अनुपस्तित रहा है किलियर है अगर पूरे दिन उप कितना रहा है 1.14 रूपे आपने सॉल्व किया से रिश्यों कितना या फ़ॉर स्टू बन यही फ़ॉरlı स्टू बन मतलब बराबर पांच का पांच की वैलु कितनी दिग आपको बीस दी गई है एक की वैल्यू हाँ से कितनी आ गई चार दिन आ गई के लिए रख चलिए next question पर चलिए आप लोग question number 59 question number 59 देखिए अप फिर से देखिया अप इस question को em को 3 легtil rebel 100 रुप्य में काम करने का ठेका लेते हैं कितने बीक्ती तीन ब्यक्ति ले रहे जिस इस कार रुकर करने कितना आगा 1200 रुकर का काम करने का ठेका रहे हैं लेकिन पहला ब्यक्ति जो है उसका रुककित न आ Mexico में आठ जिनों में जो दूसरा ब्यक्ति है उसका लिकर कितने कर सकता है कि ऑ्यूंश अ कर सकते हैं कि कितने तुनों में कोई दिक्क्त यहां तक लेकन ठेका कितने रहे थे बताई यह बारासो रुपेम ले रहे थे, अब जो ये तीनों बारासो रुपेम ठेका ले रहे थे, लेकिन अब जो बटवारा होगा, इस चोहते के साथ भी होगा, पहले तो इन तीनों में ही बटवारा होना था, लेकिन अब जो बटवारा होगा, वो किसके साथ भी होगा, चोहते के सा ऐस पार बैस भी हो गार चलिए मेरे और यह किसी ही कार को पूरा कर रहे हैं यह बारा्त लूम्हें कर सकते हैं यह चारो मिलकर उस nii n required को तीनों में ख़तम कर सकते हैं तो कुल कार मुझेहां से पता चल जाए तो मेरा काम बन जाएगा तो कुल कार कैसे आएगा हिसके शॉना आठ्ट बारह, सोला और तीन का Alt down एक लग्र, 38 कमल कार आगा अश्म, कितना होरेक्षा जाये गी सिंश आ जाएगी, कोई दिक्कत यहां से रहादर कितनी होरे घैंग रह जाएगे कि वह घ्रीज प्रय कितनी हो जाएगी झालं इसकी कितना आएगी तो आ यह तक हैं वास्ट सेकंड थार्ड पूर्ट चाहरों की सिंसी गए यह 16 मुझे यहां पर एक सनुर पता है बीइसेंस पता है कि दिशन्थी पता है और चाहरों की 1410 पता है तो यहां से मुझेसे सीधिविकीस यही कैसे चारों की efficiency में हम पहले दूसरे 30 की efficiency क्या कर देंगे माइनस कर देंगे 6 4 10 13 16 मैंसे कितना गया 13 गया तो डी की efficiency चौते की efficiency आगी वो कितनी आ गई तीन आ गई यहां तक किसी कोई डाउट यह वाली efficiency समझ में आ गई चौते की आपको कैसे आपको पहले की efficiency पताती दूसरे की efficiency पताती तीसरे की efficiency पताती चारों की efficiency पताती आपको जब चारों की efficiency में आप तीन की efficiency घटा देंगे अपने चौते की efficiency आ जाएगी तो चौते की efficiency आप आ गई तीन अब कुष्टन आपसे पूछ रहा है कि यदी तीनों मिलकर इस कार को बारा सो रुपे में कर रहे थे तो चौन – कार में कितना रुपरय मिलेगा यहीं तो पूछ रहा है तो इसी कि वैलिउ आप से पूछे गई कितनी हो जाएगी दो सो पच्चST पर यहीज आप का अंसर होगा चलिए है यही आपका अंसर होगा हैसा समझ में आ गया कि नहीं आया के लिए अपका के लिए रहे चलिए आ पको समय नंबर साथ पर आई यह आप लोग अब अच्छा कुश्यन है कुश्यन नमर साथ और लगेगा यह कुश्यन कुश्यन नमर साथ देखिए आप लोग यदी कोई ब्यक्ति सब्ता में पहले पचास घंटों में काम के लिए दो हजार रुपे कमाता है कुश्यन समझ रहें आप लोग यदी कोई ब्यक्ति सब्ता में पहले पचास घंटों में काम के लिए दो हजार रुपे कमाता है और अत्रिक्त समय के लिए उसे नियमित दर्से डेड़ गुना बुक्तान किया जाता है मतलब अगर वे पचास घंटे से जादा काम करता है तो वे डेड़ गुना बुक्तान लेता है कितना लेता है डेड़ गुना बुक्तान लेता है यदि उसे सब्ता में 2300 रुपे कमाने के लिए उसे कितने अत्रिक्त घंटे काम करना पड़ेगा देखिए बात कितना पांच घंटे आ गया ना समझ गये कैसे समझ ये आप लोग सबका आ गया किस किसका नहीं आया नहीं आया चलिए समझ ये बात को अब जब वे पचास घंटे तक काम कर रहा है तो वे कितना रुपया कमा रहा है दो हजार रुपया कमा रहा है कितना कमा रहा है 2000 रुपय कमा रहा है यदि वे 2300 रुपय कमाना चाहता है 2300 रुपय कमाना चाहता है तो कितना उसे extra काम करना पड़ेगा ये आप से पूछा जा रहा है ये पूछा जा रहा है लेकिन अगर वे 50 घंटे से जादा कार करता है तो पहले जितना रुपया मिला होगा उसका डिढ़ गुना आपको मिलेगा यदि आप केवल ये निकालने है कि डिढ़ एग घंटे में वो कितना रुपया उसे मिला है तो आपका आंसर आजाएगा एक घंटे में उसे कितना रुपया मिलना है, सबसे इंपोर्टन चीज़ यह है, कि 50 घंटे का तो गृट आपको पता है, अगर आपको एक घंटे का डेट पता हो, तो आप पता कर लेंगे कि उसका डिढ़गूना कितना हो जाएगा, जब आपको डिढ़गूना पता चल गया तो आपको यह पता चल जाएगा वो 300 रुपे कमाने के लिए क्योंकि 2000-2300 पर जाना है यह 2000 कमा रहा है वो 50 घंटे में उसे कमाना कितना है यह 300 रुपे का तो matter है यह 300 रुपे कमाने के लिए वो कितने घंटा एस्टा काम कर रहा है यह तो आपको पता करना है यदि आपको यह पता करना है कि 300 रुपे वो यह कितने घंटे में कमा लेगा एश्टा काम करके अगर आपको एक घंटे का rate पता हो उसका डेड़ गुना जो होगा उसका जो भी डेड़ गुना होगा उसका भाग दे देंगे हमें घंटे पता चल जाएं कितने दिन उसने एश्टा घंटे काम किया यही तो निकल के आएगा बस इतना छोटा सा काम है तो आप मुझे यह बता दीजिए 50 घंटे में कमा रहा है 2000 रुपे कोई व्यक्ति 50 घंटे में 2000 कमा रहा है कितना 2000 रुपे एग घंटे में कितना कमाएगा 40 रुपे कमाएगा अब कह रहा है यदि यह 50 घंटे के बाद कार करता है 50 घंटे के बाद कार करता है तो उसे पहले के धनका तीन बट्टे दो मिलेगा कितना मिलेगा देड़ गुना मिलेगा तो बताई इसका देड़ गुना कि कितनला उयागा पहले के धनका डेड़ कुना पहले के धनका की एक फट्टे दोगना कितना हो जाएगा साठ रूपे हो जाएगा कितना हो जाएगा destructive अब Nicholas को कौन कवर करेगा यही 60 रुपे कर तो कवर करेगा इस 300 रुपे को यही 60 रुपे तो कवर करेगा तो बता दीजे जब 300 रुपे उसे कमाना है और एक घंटे मुझे कितना मिला है 60 रुपे मिला है तो बता दीजे कितने घंटे काम किया है 5 घंटे यही आपका अंसर होगा देख कि वह उससे ज्यादा कार करेगा तो तो डेड़ गुना रुपया मिलेगा कितना मिलेगा डेड़ गुना रुपया ज्यादा मिलेगा लेकिन वह 2300 रुपय कमाना चाहता है कितना रुपय कमाना चाहता है तो 2300 रुपय कमाने के लिए उसे कितने घंटा एश्टा कार करना पड करेगा उस घंटे में उसे कितना रुपय मिलेगा साथ रुपय मिलेगा अगर वो पचास घंटे से एश्टा काम करेगा तो उसे कितना मिलेगा साथ रुपय मिलेगा तो उसे एश्टा कितना रुपय चाहिए 300 रुप्य चाहिए 300 रुप्य जब आश्ट आपको चाहिए तो 300 भाग 60 उस घंटें सो 6 रुप्य मिलेगे ना 300 भाग 60 कितना आ गया 5 घंटे तो यह 5 घंटा आपका आंसर आ चलिए सभ्या समझ में रेका को तो कुछन नम्मा सक्ष्टी बन किया हुगा कोई बात आगे समझने हैं हो गया कॉपी कोश्चन नमर 60 बन देखिए तीन सिर्म को ए बी सी को ठेके पर 750 रुपे किसी कार को पूरा करने के लिए लगाया गया ये तीनों मिलकर इस कार को आठ दुनों में समाप्त कर सकते हैं ए और सी दौनों मिलकर इसे बारत दुनों में ए और बी मिलकर इसे तेरा साइए एक बट्टे तीन दुनों में पूरा कर सकते हैं मेहनत आने की रकम को किस अन्पात में वर्द किया जाएगा आ गया कितना आया आप लोगों को आप लोगों को आ गया किस किस का नहीं आया सुम्म खुष होगा आज किलास नहीं चलेगी हैं खुष थे बहुत खुष थे फस गये लेकिन आज टारगेट पे आ गया जाएग क्या मैसज थोड़ी नहीं पड़ा होगा वो उसे पहले से पता था क्लास कौन लेगा टारगेट पे अब यह बच्चा चलिए अनिल सर क्या किया आया इसके साथ हुआ हुआ है क्वेशन नमर सक्ष्टी वन क्या हुआ ने ना आ गया आपको देखिए क्वेशन नमर सक्ष्टी वन देखिए आप लो क्वेशन बोला है आपसे तीन सनमर्क ए बी सी ठेके पस सासु रुपे में किसी कार को पूरा करने के लिए लगाया गया यह सभी तीनों मिलकर किसी कार को आट दून पूरा कर सकते हैं तीनों मिलकर A, B और C, तीनों मिलकर उस कार को कितने दुनों पूरा कर सकते हैं? 8 दुनों मिलकर उस कार को कितने दुनों पूरा कर सकते हैं? 12 दुनों में, जबकि A और B मिलकर उस कार को कितने दुनों पूरा कर सकते हैं? चालिस बट्टे तीन दुनों में आप लोगों को जो भी दिक्कत हुई होगी यहाँ पर ही दिक्कत हुई होगी कि जो LCM दे दिया गया है जो दुनों की संख्या दे दी गई है वो fraction volume दे दी गई है यही तो दिक्कत हो रही होगी कि इसके लाबा कोई दिक्कत हो रही थी यही दिक्कत हुई है ना चलिए आईए देखिए किसोट तेज लग रही है हो गया चलिए आईए देखिए A, B, C तीनों मिलकर किसी कार को 8 दुनों पूरा कर सकते हैं A और C मिलकर उसी कार को 12 दुनों पूरा कर सकते हैं और A और B मिलकर उसी कार को 40 वट्टे 3 दुनों पूरा कर सकते हैं अब आपसे पूछा गया है कि इनके महनेत आने की रकम क्या होगी सर में दर्द हो रहा है तो आप पीछे बैठ से जाकर ठीक देखिए 8 वारा 40 वट्टे 3 क अगर इनका हम一樣 ले ले तो हमें यह से क्सली जाएगा कुल पनागर पता चल जाएगा कुल कई अगर पता चल जाएगा तो हम治 जी इफिशैंसी पता कल जाएगी देखिए अगर आब इत्री वो क्या कहते हैं उसे आब इत्री कम कर देंगे तो लड़कियों जैसी आवाज निकलने लगेगी मेरी ठीक है इस साइंस का एक समझ रहे हैं जितनी मानस में जाएगी उतनी पतली आवाज निकलेगी चली आईए संद रहे हैं एक बहुत अच्छी बात आने जा रहा हूं कई बच्चों के दमाग में ये बात होगी कि जब फ्रक्षन में दे दिये जाती है तो हम लोग कैसे निकालेंगे दिनों की संक्या जब फ्रक्षन में होगी तो कुल बर्क कैसे निकालते हैं कई लोगों के दिमाग में होगी कई लोगों की डाउट किसके डाउट में है ये चीज देखिए इसी चीजों से नहीं ड़ना है आपको केवल और केवल ऊपर वाली जो अंस वाली संख्या होती है उनका एल्सियम ले लो अंस वाली संख्याओं का तो आठ बाराओ चालिस का एल्सियम क्या होगा कितना है 120 होगा तो टोटल कार कितना हो गया 120 हो गया टोटल कार हो गया 120 कैसे आपने जो ऊपर वाली जो अंस वाली संख्याओं थी इसके नीचे एक होता है ना पता है ना आप लोगों को एक A और B की कितनी आ जाएगी? 9 यह हो जाएगी 9 यहां से बताईए कैसे निकालते आप लोग मैं बता देता हूं कैसे आया 120 यह आपका टोटल बर्ख है कितना है? 120 टोटल बर्ख है तो इसके नीचे भी तो एक रहता है भाग देंगे उसमें आप कितने का? 40 बटे 3 का बचपन से सीखते आए पहले में 14 का गुणा दूसरे में 3 गुणा 120 गुणे 3 बटे 40 40 टीया 120 बराबर कितना आ गया? 9 सीधा सीधा आप लोग क्या करिये? जो एफिसेंसी में आप उपर वाली संख्या से बाग दें जो भी संख्या निकले उसमें हर वाली संख्या का गुणा कर दें कितना आया? 40 टीया 120 तीन का गुणा कर दिया तो कितना आ गया? 9 आ गया किलिया रहे इतना? आपने क्या किया? फिर से समझी आप लोग ये वात आप जब भी आपको fraction value दी जाए समय की fraction value कभी भी आपको दी जाए और आपको कुल समय निकालना है कुल कार निकालना है तो आप लोग क्या करेंगे? आप लोग अंस वाली संख्या का LCM ले लेंगे और कुल बर्क जो आएगा उसमें भाग देंगे जो हर वाली संख्या से उसमें multiply कर देंगे सीधा आप कहां से निकल के आ जाएगा क्या कि आपने 40 तीया 120 तीन आया ना तीन में तीन का गुड़ा कर दिया कितना आ गया? नो आ गया यही आप से पूछा गया है अब question क्या पूछ रहा है? कि में ताने की रकम को किस अनुपात में वालत किया जाए A, B, C का कितना आ गया है? A, B, C का अगर 15 आ गया है यहाँ पे लिग लिजे A, B, C की तीनों की efficiency मिला कि 15 आ गई है A और C की efficiency आ गई है आपकी कितनी? 10 A और B की efficiency आ गई है आपकी 9 तो यहाँ से आप A, B, C की efficiency निकाल सकते है अगर A, B, C की efficiency 15 है तो आप बताएए B की efficiency कितनी हो जाएगी? 5 हो जाएगी B की efficiency 5 हो जाएगी option में केवल एक ही efficiency B की 5 दी गई है option A वाला आपका answer होगा आँगे question को solve नहीं करना है आएगे question को solve आपको नहीं करना है कैसे? समझ में आगया? अगर नहीं आया समझ में तो तब भी मैं निकाल देता हूँ A, B, C की efficiency आपको 15 दी गई है और A, B, C की अगर 15 दी गई है A, C की 10 दी गई है तो यहाँ से आप B की निकाल सकते हैं कैसे? A, B, C माइनस कर देंगे किस की? A, B, C की तो यहाँ से किस की बचेगी? B की बचेगी की निए बचेगी? 15 माइनस 10 वरावर कितना आ गया? 5 आ गया B की कितनी आ गई? 5 आ गई अगर मैं यहाँ से C की निकालना चाहूँ A, B, C, 3 की 15 दी गई है A, B की 9 दी गई है तो C की कितनी आ जाएगी? 6 आ जाएगी अगर A, B, C, 3 की 15 है अगर B की 5 है C की 6 है तो बताएए A की कितनी मचेगी? यही तो आप से पूछा गया है कि महन ताने की रकम किस में बाटी जाएगी? 4, 5, 6 में बाटी जाएगी? के लिए रहे? बाट समझ में आगी आप लोगे? सीधा से काम पे क्यों कर लेते? क्यों काम बढ़ाएँ अपना? क्यों बढ़ाएँ काम? हमें पता है नीचे सीधा सीधा हो जाएगा फिर आप जितने का आप गुणा करते हैं है जितने का भाग करते हैं फिर आंसर में भी उतने का करना पड़ता है यह चीज़ पता है आपको? और दिमाग से गर उतर गया आपके कि हम उपर से करके आए है गुणा या भाग और नीचे आके मां आंसर में नहीं करेंगा तो आंसर गलस हो जाएगा है? बस क्यों क्यलकुलिसा हम बढ़ाएंगे? हम बढ़ाएंगे नहीं क्यलकुलिसा सीधा सीधा है उपर का लीजी आल से उतने का आपको ना कर दिए लीचे एक यह वार में करते चलिए कुश्चन को स्वाल हो गया इतना? कुश्चन आगया ही समझ में? कुश्चन नमबर 62 चलिए ओरल कुश्चन है देख लिए यह डू यॉर्सल्फ में डालेंगे 62 नमबर का कुश्चन आपका कैसे आएगा? A, B, C किसी कार को 575 रुपे में करने के लिए काम पर रखा गया है A, B, C को काम पर कैसे रखा गया है? यह 575 रुपे में काम को पूरा कर देंगे A और C मिलकर 19 वट्टे 23 काम पूरा कर लेते हैं देखिए A और C मिलकर कितना काम कर लेते हैं? 19 वट्टे 23 बास समझे आप लोग A और C मिलकर 19 वट्टे 23 काम कर लेते हैं तो काम बचा कितना? B अकेला कर लेगा 4 बटे 23 काम यही तो काम से इस बचा है बास समझ में आ रही है टोटल काम जो नीचे वाली value क्या represent करती है ratio में नीचे वाली value यह represent करती है कि टोटल काम कितना है टोटल काम अगर आपका 23 था अगर सीधी बासाम बोला जाए कि अगर A और B 19 वट्टे 23 काम कर रहे हैं अगर टोटल काम 23 था तो A और C ने मिलकर कितना काम कर लिया है 19 काम कर लिया है बचा कितना काम 4 गाम बचा यही तो बोलेंगे हम A और C मिलकर किसी काम का 19 वट्टे 23 काम कर लेते हैं तो नीचे वाली value क्या represent करेगी टोटल काम कितना होगा तो टोटल काम कितना होगा 23 होगा बचेगा कितना काम 4 बस यही तो कहा गया है 23 काम का दिया जा रहा है आपको कितना 575 रुपे कितने गुने पे 25 गुने पे तो बताईए इसे कितना मिलेगा 4 गुने 25 100 रुपेया ओरल कुष्टन था बोलिए क्या किया आपने आपने कुछ नहीं किया अगर A और C किसी काम का 19 वट्टे 23 काम कर रहे हैं तो टोटल काम कितना होगा आपका टोटल काम होगा आपका 23 सेस काम कितना बचेगा 19 हो गया बचा कितना 4 बचा इसी 23 के लिए आपको कितना रुपया दिया जा रहा है 575 कितने गुने पे 25 गुने पे तो इसी 4 का कितना मिलेगा 100 किलियर है और लकुष्टन सीदाब आप भी ही करेगा यह और सी चलेगा एक काम करके उसका यही निकल के आया है उसका मतलब यह SSC की वासा है SSC ने इस कुश्चन को मैंस में पूछा हुआ है सन 2.17.17 में पूछा गया हमें डेट के लिए नहीं कोई यह मां समझना है आप लोग आजाएंगे नहीं 2.17 में नहीं आया था यह ठीक है आया मैंस में ही है किसी 2.16.17 की यह किसी उसमें आया हुआ है मैंस का यह कुश्चन पूछा हुआ है SSC की ही लेंग्विज है यह SSC ने जो कुश्चन आप से पूछा था चलिए अब आईए कुश्चन नमबर 63 पर 63 नमबर पर आईए A किसी कार को 16 दुनों में B उसी काम को 24 दुनों में C की साहिता से मिलकर काम को 6 दुनों में पूरा किया जा सकता है तो यदि काम के लिए 400 रुपे मजदूरी मिलती है तो पिरते को कितने रुपे मिलेंगे हो जाएगा सभी का हो गया देखिए लेकिन लास्ट में आप लोगों ने कैल्कुलेशन कैसे की है 25 से गुणा थोड़ी नहीं किये है हम क्यों 25 से गुणा करेंगे तेज की वैल्यू कितनी पांसो पच्छतर एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी पच्चेस अब कितने की चार की आप करेंगे आप 25 से गुणा की अभी भी नहीं करेंगे इसलिए इसलिए मैं डारेक्ट यहां से भाग देके बोला था पच्च्छेस गुणा को ठीक है क्लियर है कौन पूछा था कि लिए रहा है वहीं सब चीज है वह क्या है जब आप प्रेक्टिस करते रहेंगे ना तो सीधा कितने गुने पर रही है वह आप सीधा इवन डिजिट से आंसर निकाल लेंगे ठीक चलिए आई यह आई यह नीचे जब आपने इससेंनबर कुष्चन उसमें आपको जयादा नहीं करना था है कि हो गया हुआ हे आख को यह हां बदेखिए एफिसेंसी मैं बता देता हूं तब भी 63 में किमल और बता देता हूं जो इफिसेंसी जो आएगी इस एनसी ना इके तो आईगी ना अब आप एक गोहर कर यह एक ए बी-सी की निकल कर त्री स्टु टू इस्टू इस्टू बंब đây वार்वर ऑप्सर में आप देखेंगे किस में आ और सी की तो पर बस टिक मार देना था बाकि हिस्सा नहीं निकालना था आप लोगों है ठीक है किलियर है चलिए कुश्चन नंबर 64 पर आईए आप लोग कुश्चन नंबर 60 दू यूर्सल्फ में डाल दे रहा हूं 63 नंबर का हल नहीं करना था इस कुश्चन को दिमाग इतना चलना चाहिए एक जाम में कि आप पूरा लगाने अगर बैठ जाएंगे एक दिमाग आपका कुश्चन सौल्व करने पर रहना चाहिए दूसरा दिमाग आपका कहां रहना आँसर पे कितना आंसर आ रहा है कभी कभी किया होता है आप यूट्रेट से यह निकाल लेते कि आंसर में गुणा करोंगे लाश्ट डिट क्या होगा आप लोग यहीं तो निकाल लेते हैं और जब कुशन चार उलग है मजदूरी तो टाइम लगेगा बेसक आपका एक तीस सेकंड लगे लेकिन तीस सेकंड तो गया तीस सेकंड में आप दूसरा भी आंसर निकाल सकते हैं यह सच्चा ही है हसी आ रही है जिन लोगों को उनको मैं बता दूँ एक एक मिनट का मैं तो क्या होता है यूपी पुलि आप यंद्रे में एक वैकंशी निगली तो लोगों दिया होगा तो हुआ क्या था उसमें नमबर था कि आप इतनी अगर मिनेट में दोड़ेंगे तो इतना मार्क मिलेगा यह तो सिस्टम था कई ऐसे बच्चे थे तो एक एक सेकंड अगर रह गए तो बोने मिले नमर साथ जो एक सेकंड लेट हो गए उन्हें नम्मर मिले कितने असी कि समाझा 20 नम्मर तुरंत इनकी जो गया ता एक सेकंड में और जो बीस नम्मर जिनके इनकी हुए थे वह मेरिट बढ़ा दिये थे समझ लेन वात को तुरंत एक एक सेकंड पर बढ़े थे एक सेकंड जैसे 22 minute का कुछ था मुझे कंफर्म नहीं है 20 मिट का को सिश्टम था या 22 मिट को सिश्टम था कई मित रुए थे मेरे स्लेक्ट उसमें एक सेकंड का सिश्टम तो एक सेकंड अगर जैसे नीचे हुए तो नंबर असी से कितना हो गया था साथ हो गया था तो यह चीज़ आपको ध्यान र कि 64 नंबर पर आईए क्यों बोलना है 64 भी ओरल है आप लोगों का कैसे होगा बोलिए आ गया सभी को एक ही पैटन पर इतने कुश्टन करवा दियेंगे निकाल लोगे कितना आया अंजर कि सभी का आ गया किसका नहीं आया पूछ ले कि किसी को पूछना है बोलिए कि सबका क सब्सक्राइब कि 64 नंबर डू यॉर सेल्प चलिए 65 नंबर आ गया आंसर की में साइट 165 दिया गया है लेकिन कितना एगा एक साथ यह भी आपका डू यॉर सेल्फ निकाल लेंगे आप लोग चलिए यह टाइप आपका हो गया है खतम नहीं हुआ अभी और कुछ बचा है कि हमें समय चाशेट नंबर देखिया अप लोग क्या यह हुआ यह भी हो जाएगा अ क्या हुआ कि हमसे किसमें कि कि अ कि कितना हरा है कि आपकर कितना रहा है तो कि अंशर की गलत है क्या आंसर की चेक करिए 12 लगातर कैसे गलत हो commerce कlya ऐसे कुछ तिम लगातर आंसर गलत है और ऑनला को सच्चझ अ सब्सक्राइद के और गई है था के तीन आंसर कैसे गलत हो सकते हैं यह कि नहीं चलिए ठीक है कोई दिकत नहीं कि पैसर तक आप लोग रखी आगर आंसर गलत है तो आप लोग चेक कर लीजिएगा ठीक है और आंगे का जो किलास चलेगा आपका टिक्नोमेट्री का सारिक सर क्लास लेंगे कुश्चन आंगे करवाई जाएंगे आप लोगों को कोई सोड नहीं मचाएगा सर आएंगे आंगे के प्रैक्टिस कुश्चन करवाएंगे कितने कुश्चन हो चुकिया आप लोगों के आप लोग बैठी है सर क्लास नहीं लेंगे आज सारी सर आके क्लास लेंगे आप लोगों की ठीक है कंटीन्यू करेंगे आप लोगों का आंगे से आके